मनुष को मै के घमंड की मदिरा पिला कर मधोश करने वाला पाखंडी केवल मन है उसके हाथों में मोह उमाया का जाल है जिसे वो मनुष की कामनाओं पर डालता रहता है और उसे अपने वश में करता रहता है यह मन शरीर से भी मोह करता है अपनी खुशियों से भी मोह करता है और अपने दुखों से भी खुशियों में खुशियों से भरे गीद गाता है तो दुख में दुख भरे गीद कुन गुनाता है अपने द्ख में दूसरों को शामिल करके उसे खुशी होती है किसी भी प्राणी को उसका मन जीवन के अंत तक अपने जाल से निकलने नहीं देता रसी में बानकर उसे तरह तरह के नाच नचुआता रहता है वो जीव को इतनी फुर्सत भी नहीं देता कि वो अपने अंतर में जाग कर अपनी आत्मा को पहचाने और आत्मा के अंदल जिस परमात्मा का प्रकाश है उस परमात्मा का साक्षात कार करे हे पार्थ प्राणी के लिए आवश्यक है कि प्राणी अपने मन को काबू में करके अपने अंतर में जाग कर आत्मा को देखे तब उस आत्मा के अंदर उसे परमात्मा का प्रकाश इसपस्ट दिखाई देगा उसी को परमात्मा का साक्षात कार कहते हैं तुम तो कहते हो कि अपने अंतर में जहाग कर आत्मा को और उस आत्मा में प्रकाशित परमात्मा को पहचाने। अर्थात आत्मा से अलग कोई और है जो आत्मा को पहचानेगा। यह किसको कह रहे हो कि आत्मा को पहचाने। कौन पहचानेगा अंतर की आत्मा को। तुम्हारा मन, मन, हाँ, तुम्हारा मन, परन्तु तुम्तों कहते हो, कि मन माया के भ्रमजाल में भसा कर प्राणी को बहुत नाचना चाता है, फिर वो आत्मा और प्रमात्मा के और क्यों ले जाएगा, तुमने ठीक प्रेशन किया आरजुन, उसका उत्तर ये है, कि जब तक तुम अपने आपको मन और विश्यों के आधीम रहने दोगे, तब तक वो तुम्हें नाचना चाता रहेगा, ये पार्थ, मनुष का शरील एक रत की भाती है, उस रत के जो घोड़े हैं, उन्हें मनुष की इंद्रियां समझो, जैसे आख, नाख, कान, मुक, जीवा आदी, उन इंद्रियों को, घोड़ों को जो सार्थी चलाता है, वो सार्थी ही मन है, और उस रत में बैठा हुआ, जो उस रत का स्वामी है, वही आत्मा है, मनुष की इंद्रियां अपने विश्यों की और आकाशित होती रहती हैं, और उसका मन, इंद्रियों को, उनके विश्यों की और ही दोड़ाता रहता है, यह तभी तक हो सकता है, जब तक जीवात्मा अपने मन को अपने काबु में ना लाए, जब तक मन काबु में नहीं आएगा, वो इंद्रियों को उनके विश्यों की और ही दोड़ाता रहेगा, विश्य उनको बुलाते हैं, इंद्रियां उनकी तरफ भागती हैं, और मन जीवात्मा की परवाग किये बगैर रत को उस और लिये जाता है, परन्त जब तुम स्वयम मन के आधीन न रहकर मन को अपने आधीन कर लोगे, तो वही मन एक अच्छे सार्थी की तरह तुम्हारे शरीर रूपी रत को सीधे प्रभू के चर्णों में ले जाएगा, यदि मन तुम्हारा स्वामी है और तुम उसके आधीन हो, तो वो तुम्हें माया के बंधन में जकरता रहेगा, और जब तुम मन पर काबू पालोगे और उसके स्वामी हो जाओगे, तो वही मन तुम्हें मोख्ष के द्वार तक ले जाएगा, हे मदुसूदन, ये कहना तो बहुत आसान है, कि तुम मन पर काबू पालो, मन के स्वामी बन जाओ, परन्तो यही तो सबसे दुश्कर कार्य है, हे केशव, मन तो वाई की तरह चंचल है, जिस प्रकार बहते हुई हवा पर काबू पाना असंभाव है, इसी प्रकार इस चंचल मन को अपने आधीन करना अती दुश्कर काम है, हे अरजुन, तुम्हारा यह कहना सत्य है कि मन अती चंचल है, उसे अपने वश्मे करना बहुत मुश्किल है, मुश्किल हैं जनार्दन, असंभाव है, नहीं अरजुन, मुश्किल अवश्य है, परन्तो असंभाव नहीं है, तुम्हारा कहना है कि मन को वश्मे करने का कोई तरीका कोई साधन भी है अवश्य है क्या है वो तरीका मन को वश्मे करने के लिए उस पर दो तलवारों से प्रहार करना पड़ता है एक तलवार अभ्यास की है और दूसरी तलवार है वैराग्य की अभ्यास और वैराग्य हाँ अभ्यास और वैराग्य देखो अर्जुन अभ्यास का अर्थ है निरंतर अभ्यास मन को एक काम पर लगा दो वो वहां से भागेगा उसे पकड़ कर लाओ वो फिर भागेगा उसे फिर पकड़ो ऐसा बार-बार करना पड़ेगा जैसे घोडे का नोजाच शिशू एक शण के लिए भी इस्तिर नहीं रहता शण शण में इधर उधर फुदकता रहता है उसी प्रकार मन भी शण शण में इधर उधर फुदकता रहता है एक चंचल घोडे की तरह मन भी बड़ा चंचल होता है और ऐसे चंचल मन को काबू करना उतना ही कठेन है जैसे किसी मुझोर घोड़े को काबू करना ऐसे घोड़े को काबू करने के लिए सवार जितना जोर लगाता है घोड़ा उतना ही विरोत करता है और बार बार सवार को ही गिरा देता है परन्तु यदि सवार द्रण संकल्प हो तो अंद में वो सरकश घोड़े पर सवार हो जाता है बस फिर वही घोड़ा सवार के इशारे पर चलता है उसी प्रकार मन को भी नियंत्रण की रसी में बान कर बार बार अपने रास्ते पर लाया जाता है तो अंत में वो अपने स्वामी का कहना मानना शुरू कर देता है इसी को कहते हैं अभ्यास की तलवार चलाना जब अभ्यास की तलवार से ही मन ठीक रास्ते पर आ जाए फिर वो दूसरी वैरागी की तलवार की क्या आवशक्ता है उसकी आवश्यक्ता इसलिए है कि एक बार ठीक रास्ते पर आ जाने के बाद मन फिर से उल्टे रास्ते पर न चला जाए क्योंकि उल्टे रास्ते पर इंद्रियों के विशे उसे सदा ही आकर्षित करते रहेंगे मिथ्या, भोग, विलास और काम की तृष्णा उसे फिर अपनी और खीश सकती है इसलिए मन को ये समझने जरूरी है कि वो सारे विशे भोग, मिथ्या हैं, असार हैं योग, माया के द्वारा उत्पन होने वाले मोह का भ्रम है मन जब इस सत्य को समझ लेगा, तो उसे विश्यों से मोह नहीं रहेगा बलकि उससे वैराग्य हो जाएगा और यही वैराग्य की तलवार का काम है कि वो विश्यों के मोह को काट के मन को सन्यासी बना देती है हे केशव, ये जो तुम वैराग्य की बात करते हो ये तो तभी आसकता है जब प्रानी को आप की सबात पर विश्वास हो जाए कि ये सारा जगत वास्तों में मिध्या है, नश्वर है परंद तु आपकी माया के प्रभाव से वो सत्य जान पड़ता है इस परम सत्य के ज्यान पर विश्वास हो जाए तभी तो वैराग्य होगा विल्कुल ज्यानी मनेश्य के हिर्दे में वैराग्य पैदा कर सकता है और वही सच्चा ज्यान मैं तुम्हें प्रदान कर रहा हूं तुम तो प्रदान कर रहे हो कृष्ण परन्तु मेरा मन उसको ग्रहन क्यों नहीं कर रहा है क्योंकि अभी तक तुम मोह अब भ्रह्म के अंधकार से बाहर नहीं निकले इसलिए तुम उस ग्यान को ग्रहन करने में असमर्थ हो